हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे Option trading के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Live option trading करेंगे और हम देखते हैं कि trading से एक दिन में हम कितना परसेंट रिटर्न निकाल सकते हैं। आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोग शेयर में इन्वेस्ट करते हैं, स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं और ये सोचते हैं कि यार एक साल में मेरा 12 से 13 परसेंट का रिटर्न निकल जाए, ज्यादा से ज्यादा 15 परसेंट का रिटर्न निकल जाए। लेकिन क्या इस एक साल के रिटर्न को हम Option trading करके एक दिन में इससे दोगुना प्रॉफिट बना पाते हैं, इसे दो गुना रिटर्न निकाल पाते हैं या फिर नहीं? तो चलिए देखते हैं कि trading से आज हम कितना परसेंट रिटर्न निकाल पाते हैं। तो सब कुछ Live trading करके दिखाऊंगा, इसलिए आज का ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अगर आप लोग भी Live trading सीखना चाहते हो ना, तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए स्क्रीन पर चलते हैं और आपको सब कुछ एक एक करके लाइव दिखाते हैं। तो दोस्तों अभी हम आ गए हैं स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर हम आपको सब कुछ एकदम लाइव ट्रेड करके दिखाने वाले हैं। तो भैया आज हम निफ्टी के अंदर ट्रेड करेंगे क्योंकि निफ्टी का जो एक्सपायरी है वो कल है और आज बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी का एक्सपायरी है। तो एक्सपायरी के दिन ट्रेड करना काफी ज्यादा रिस्की होता है, इसलिए आज हम बैंक निफ्टी के अंदर ट्रेड नहीं करेंगे बल्कि निफ्टी के अंदर ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पर निफ्टी पर क्लिक किया और यहाँ से हम निफ्टी का ऑप्शन चेन ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखो हम ओटीएम वाले को बाई करेंगे, यानी कि हमें बहुत ज्यादा टाइम तक नहीं रुकना है। हम आधे घंटे के अंदर सोच रहे हैं कि हमारा अच्छा खासा अगर प्रॉफिट हो गया तो यहाँ से हम प्रॉफिट लेकर निकल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखो अभी हम नंबर्स ऑफ लोट में यहाँ पर कुछ लोट डालेंगे, जैसे यहाँ पर 40 लोट डाल रहे हैं तो 40 लोट ज्यादा हो जा रहा है, तो हमें 40 लोट यहाँ पर नहीं मिलेगा, हम केवल यहाँ से 36 लोट को ही बाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पर ये जो छियासठ रुपए का प्रीमियम चल रहा है इसको हम यहाँ से बाई करेंगे। अब देखो नंबर्स ऑफ लोट आ गया है ना, तो यहाँ पर हम 36 लोट डाल दिए हैं। अभी देखो 36 लोट जैसे डाले हैं तो यहाँ पर हम एलटीपी लगाएंगे, सॉरी लिमिट लगाएंगे। तो लिमिट में यहाँ पर हम छियासठ रुपया डाल देते हैं, ठीक है। और सड़सठ अड़सठ पर मार्केट चल रहा है तो यहाँ से हम प्लेस बाई ऑर्डर करेंगे अभी, ठीक है। तो यहाँ से देखो छियासठ रुपया हम डाल कर रखे हैं और सोच रहे हैं यहाँ से प्लेस बाई ऑर्डर और यहाँ से कंफर्म कर देते हैं। अब देखो जैसे ही हम यहाँ से कंफर्म किए ना, ये मेरा जो ऑर्डर है तुरंत के तुरंत यहाँ से बाई हो चुका है। और बाई होते ही यहाँ पर देख सकते हो हमें ग्यारह सौ रुपए के लगभग में प्रॉफिट चल रहा है। यानी कि बाई किया तुरंत मेरा इस, ये जो लिमिट था वो हिट हो गया और तुरंत यहाँ पर बाई हुआ पोजीशन, और बाई होते ही देख सकते हो यहाँ पर प्रॉफिट चल रहा है बाईस सौ रुपए का प्रॉफिट, बाईस सौ पचास, चौबीस सौ, बाईस सौ, तेईस सौ, ठीक है। तो ये भैया Option trading है। Option trading के अंदर काफी ज्यादा मतलब रिस्क भी होता है, तो यहाँ पर रिस्क को मैनेज करना हमें पता है, तो इसलिए ना यहाँ पर हम एक अभी स्टॉप लॉस को लगाएंगे, ठीक है। स्टॉप लॉस लगाना यार काफी ज्यादा जरूरी होता है। जैसे अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगा रहे हो, समझो आप गाड़ी बहुत तेज चला रहे हो बट आप ब्रेक का यूज नहीं कर रहे हो, तो यहाँ पर एक्सीडेंट होने के चांसेस रहेंगे ना। तो ये trading भी वैसा ही है, यहाँ पर अगर हम स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे तो समझो हम बहुत ज्यादा रिस्क ले रहे हैं। तो भैया हम स्टॉप लॉस सब कुछ मेंटेन करके चलते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो प्रॉफिट है वो सत्रह सौ, अठारह सौ, सत्रह सौ, सोलह सौ हो गया है। तो अभी जब से हम ट्रेड लिए हैं इसमें एक रुपया का हमें एक बार भी लॉस नहीं हुआ है, प्रॉफिट पे प्रॉफिट चल रहा है। देखो सत्ताईस सौ प्रॉफिट हो गया, उनतीस सौ, सत्ताईस सौ, बाईस सौ, बाईस सौ, छब्बीस सौ, पच्चीस सौ, तेईस सौ, तो प्रॉफिट हो रहा है। थोड़ा वेट करते हैं, जब तक प्रॉफिट हो रहा है वेट करते हैं। और देखो ये छत्तीस लोट है तो ज्यादा लोट है, क्योंकि जनरली भाई जिसके पास में पैसा नहीं एक लोट से करते हैं। तो यहाँ से अभी हम स्टॉप लॉस का यूज करने वाले हैं। यहाँ पर देखो स्टॉप लॉस है, यहाँ पर क्लिक कर लिए। अब यहाँ पर छप्पन रुपया डाल दिए हैं, तो इसमें भी हम छप्पन रुपया हमको डालना पड़ेगा, ठीक है। छप्पन इसमें भी डाल दिए। अब देखो यहाँ पर प्लेस सेल ऑर्डर लिखा हुआ है ना, यहाँ पर क्लिक करके कंफर्म पर क्लिक कर दिए। अभी देख सकते हो छप्पन रुपए के भाव पर मेरा स्टॉप लॉस जो है वो लग चुका है। अब यहाँ से हमें रिस्क ज्यादा नहीं है, अगर यहाँ से मार्केट हमारे अगेंस्ट जाता है तो छप्पन पर जाकर हिट हो जाएगा। हमने छाछठ पर खरीदा है, यानी कि यहाँ पर हमने थोड़ा सा रिस्क लिया हुआ है, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा रिस्क। और अपने कैपिटल के हिसाब से भैया ये काफी ज्यादा रिस्क है, मतलब सही रिस्क है, ठीक है। और यहाँ पर देखो अभी तेरह सौ बारह सौ का प्रॉफिट चल रहा है। और हाँ, यहाँ पर आज मैं आपको बता दूं कि मेरा स्टॉप लॉस दस रुपए का है, यानी कि छाछठ पर खरीदा छप्पन पर लगाया, तो दस रुपया पर क्वांटिटी के पीछे घटाकर हमने स्टॉप लॉस लगाया है। और मेरा जो टारगेट है वन इस टू टू का रहेगा या फिर one is to two point five का रहेगा। समझो मैं मतलब मैं दस रुपए का अगर स्टॉप लॉस ले रहा हूं तो बीस रुपया पच्चीस रुपया मेरा टारगेट रहेगा कि यहाँ से हमको मिलना चाहिए, ठीक है। और अगर इससे ज्यादा होता है तो हम स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे और अपने प्रॉफिट को बढ़ाते चले जाएंगे। तो यहाँ से हम थोड़ा सा देखो लॉस में आ चुके हैं, ठीक है। खैर हम स्टॉप लॉस को लगा कर रखे हैं, यानी कि अपने रिस्क को भाई मैनेज करके रखे हैं। और यहाँ से देखते हैं, देखो चार हजार के लगभग में लॉस चला गया, चार हजार सैंतीस सौ, ठीक है। कहाँ एक टाइम पर भी चार हजार के लगभग प्रॉफिट था, अभी चार हजार रुपए के लगभग मेरा लॉस आ चुका है। तो ये बहुत लॉस नहीं है, क्योंकि देखो छाछठ पर खरीदा हूं, इकसठ पर चल रहा है, पांच रुपया पर क्वांटिटी के पीछे घटा है और पांच रुपया पर क्वांटिटी के पीछे और घट जाएगा तो मेरा स्टॉप लॉस जो है हिट हो जाएगा, हमें नुकसान हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है।
खैर देखते हैं कितना अभी मेरा स्टॉप लॉस हिट होता है या फिर नहीं होता है। और हाँ यार, आपको ना मैं जहां पर बाई किया हूँ कैंडल स्टिक नहीं दिखाया हूँ भी कि किस कैंडल स्टिक में बाई किया हूँ, तो ये भी अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि किस कैंडल स्टिक में हम बाई किए हैं, ठीक है। लेकिन देखो अभी मेरा जो लॉस है थोड़ा सा घटा है, चार हजार गया था, चार हजार से घटकर अभी सोलह सौ अठारह सौ चल रहा है, सोलह सौ रुपये का लॉस, ठीक है, तेरह सौ रुपये का लॉस, तो थोड़ा सा घटा है यहाँ पर भैया, और सत्रह अठारह सौ का फिर से लॉस चल रहा है। तो ये trading है, ये कभी अप कभी डाउन, कभी अप कभी डाउन। और हाँ, यहाँ पर ना अभी मैं लॉजिक भी बताऊंगा कि यहाँ पर मैंने जो ट्रेड किया हुआ है ऐसे मनमानी नहीं किया हुआ है। हमारे यहाँ पर सामने कंप्यूटर स्क्रीन लगा हुआ है, कंप्यूटर की स्क्रीन पर भी हम देख रहे हैं, ठीक है, सामने देखे उसके बाद ये ट्रेड लेना शुरू किया हुआ हमने। और यहाँ पर मोबाइल में लाइव लेकर दिखा रहा हूँ, तो लाइक करिए भैया, बहुत रिस्क लेकर सब लोग लाइव ट्रेड करते हैं, तो ये भी काफी ज्यादा रिस्क लिया हूँ। तो देखो सत्रह अठारह सौ फिर से लॉस पहुंच गया, यानी कि कम हुआ था अभी, फिर से भाग गया यार लॉस में, तो आएगा मेरे ही फेवर में, क्योंकि देखो बहुत ज्यादा यहाँ पर देखो पैंसठ रुपए पर चल रहा है और छाछठ पर खरीदा हूँ, पर क्वांटिटी के पीछे अभी केवल एक रुपया घट के रह गया है। यहाँ पर देखो एक रुपया घटा है, अभी दो रुपया घटा है, एक रुपया दो रुपया ऐसे घटा है। तो trading में एक दो रुपया मायने नहीं रखता, एक एक कैंडल स्टिक ना दस पॉइंट बीस पॉइंट का होता है, ठीक है। अभी यहाँ से देखो मैं थोड़ा सा ही लॉस में बचा हूँ, देखो यहाँ से प्रॉफिट में आ गया नब्बे रुपया प्रॉफिट, एक सौ अस्सी रुपया, दो सौ पच्चीस रुपया। तो अब यहाँ से मार्केट क्या किया, अगर मार्केट को ऊपर जाने वाला रहता है ना मार्केट, तो एक बार नीचे की साइड में हल्का सा पुल बैक देता है, इसके बाद रिटेस्ट करने के बाद में पुल बैक देने के बाद में फिर से मार्केट ऊपर जाता है। तो अभी यहाँ से देखो मार्केट मुझे लग रहा है अब ऊपर जाने वाला है, ठीक है। अभी यहाँ से भैया, अभी देखो यहाँ से ग्यारह सौ का प्रॉफिट, नौ सौ का प्रॉफिट, तेरह सौ का प्रॉफिट, चौदह सौ का प्रॉफिट, यहाँ से ग्यारह सौ, नौ सौ, ग्यारह सौ, नौ सौ प्रॉफिट में आ गए हैं, ठीक है। तो ये इतना होता रहता है। और जो मैंने बताया कि हल्का सा रिटेस्ट करता है, तो हल्का सा रिटेस्ट यहाँ पर कर चुका है, ठीक है। और रिटेस्ट करके अभी ऊपर की साइड में बनाया, तो यहाँ से मुझे लग रहा है कि अब हमारे ही फेवर में आएगा ये। अभी देखो तेरह सौ का प्रॉफिट, सत्रह सौ का, सोलह सौ का प्रॉफिट, पंद्रह सौ का, सत्रह सौ का, अठारह सौ का, तो ये अब धीरे धीरे जो मेरा प्रॉफिट है अभी बढ़ रहा है, ठीक है। कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, तो ये कदम कदम बढ़ रहा है। यहाँ पर देख सकते हो बत्तीस सौ रुपए का प्रॉफिट पहुंच गया है, इकतीस सौ, बत्तीस सौ, इकतीस सौ, तैतीस सौ, तो धीरे धीरे ये बढ़ रहा है। तो ये एकदम लाइव ट्रेड है और इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सबसे पहले ये चीज सीखिए, बाई कितने पर किया हूं, बाई किया हूं छाछठ रुपया के भाव पर, और इसका प्राइस कितना चल रहा है, सत्तर रुपया, यानी कि केवल पर क्वांटिटी के पीछे चार रुपया बढ़ा है और इसी से मेरा चार हजार रुपए का प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। और कितना लोट बाई किया हूं यहाँ पर देख सकते हो, छत्तीस लोट को हमने बाई किया हुआ है, ठीक है।
तो यहाँ पर एक चीज और है, बाई हमने जो किया है एनएससी, ठीक है, एनएससी एफएनओ, यानी कि दो स्टॉक एक्सचेंज है, एक नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जिसको जिसे बोलते हैं एनएससी और दूसरा है बीएसई जिसको बोलते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। तो हम यहाँ पर एनएससी में ट्रेड कर रहे हैं और एनएससी में ही करना चाहिए मेरे हिसाब से भैया, क्योंकि भारत का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है ये, ठीक है। अभी देखो जो मेरा प्रॉफिट है बढ़कर दस हजार रुपया चला गया है। अब एक चीज समझिए, यहाँ पर एक बार चार हजार रुपए का प्रॉफिट दिखाया था, वापस से चार हजार रुपए का लॉस दिखाया, फिर वापस से मार्केट रिटेस्ट करके जब ऊपर गया है तो यहाँ पर देखो दस हजार रुपए तक का भी प्रॉफिट पहुंचा है। तो ये अभी ज्यादा का रिटर्न नहीं है, यहाँ से छाछठ पर खरीदा हूं तो पचहत्तर चौहत्तर पर मार्केट चल रहा है, यानी कि पर क्वांटिटी के पीछे भी नौ रुपया लगभग दस रुपया तक बढ़ा है, ठीक है। देखो छाछठ पर खरीदा हूँ, सतहत्तर अठहत्तर पर चल रहा है, तो दस बारह रुपया भी बढ़ा है। और मैंने क्या बताया था, जितना बड़ा मेरा स्टॉप लॉस है इसके दो गुना या फिर ढाई गुना हमारा ज्यादा प्रॉफिट होना चाहिए, ठीक है। उस माइंड सेट से हम यहाँ पर ट्रेड किए हैं। तो देखो यहाँ पर ग्यारह हजार का लगभग प्रॉफिट चला है, ग्यारह हजार पांच सौ छह सौ, ठीक है। तो यहाँ पर अभी ये हमको केवल दस परसेंट का ही रिटर्न मिला है, ठीक है। अभी देखते हैं कि ये कितना और ज्यादा जा सकता है और मुझे लग रहा है हमारे फेवर में आएगा। अभी देखो दस हजार का कभी से प्रॉफिट बहुत देर से दिखाया है ना, दस हजार पर दिखाकर दस हजार, नौ हजार, ग्यारह हजार ऐसे ही दिखा रहा है। तो ये थोड़ा सा ना डराने की कोशिश कर रहा है मार्केट कि अब यहाँ से वापस हो सकता है जाए। देखो नौ हजार आ गया, अभी हो सकता है आठ हजार आ जाए, ठीक है। तो ये हमें हल्का सा डरा रहा है कि यार यहाँ से प्रॉफिट बुक करो। पर पता है भैया प्रो ट्रेडर का कहना यही होता है कि हम अगर मार्केट को समझ गए हैं तो यहाँ से जल्दी निकलेंगे नहीं, स्टॉप लॉस छोटा एंड टारगेट बड़ा। तो स्टॉप लॉस हमारा देख सकते हो दस रुपए पर क्वांटिटी के पीछे था और दस रुपए पर क्वांटिटी के पीछे से हमें ज्यादा प्रॉफिट मिल चुका है। यहाँ पर अठहत्तर पर मार्केट चल रहा है, छाछठ पर खरीदा था, ठीक है। छाछठ दस कितना होगा, छिहत्तर, और अठहत्तर पर मार्केट चल रहा है। तो अभी बारह रुपया पर क्वांटिटी के पीछे मिला है हमें लगभग, ठीक है। अभी यहाँ से हम थोड़ा सा चार्ट आपको दिखा देते हैं। अभी देख सकते हो मार्केट यहाँ से लगातार ऊपर गया था, हल्का सा यहाँ से नीचे की साइड में आ गया है, ठीक है, हल्का सा नीचे की साइड में आया है। और यहाँ पर देखो पुट साइड का यहाँ पर सिग्नल मिला हुआ है, ठीक है, पुट साइड का सिग्नल मिला हुआ है और हमने पुट साइड में ही एंट्री बनाया हुआ है। तो इसी कैंडल स्टिक में सिग्नल दिया हुआ है, तो हमें लग रहा है कि यहाँ से मेरा अच्छा खासा यहाँ से प्रॉफिट होने वाला है, क्योंकि सिग्नल केवल इसमें नहीं दिया है। देखो यहाँ पर मैं कंप्यूटर स्क्रीन भी लगा हूं ना, वहां पर Nifty, bank Nifty, fin Nifty, mid cap चारों इंडेक्स में मिला है, ठीक है, सिग्नल हमें मिला हुआ है। तो हम इंडिकेटर को भी देखकर ट्रेड करते हैं। अभी देखो यहाँ से सिग्नल हटा, सिग्नल फिर से आ गया, सिग्नल हटा, फिर से सिग्नल आ गया, यानी कि ये इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ से मार्केट अभी नीचे के लिए जा सकता है। तो हमारा जैसे ही यहाँ से अच्छा खासा प्रॉफिट दिखेगा हम बुक करते चले जाएंगे। तो अभी आपको सब कुछ दिखाते हैं। तो लॉजिक क्या है यहाँ पर, लॉजिक सिंपल सा यही है कि मार्केट ऊपर जब गई थी, काफी ज्यादा निफ्टी ऊपर चली गई थी, ऊपर जाने के बाद हल्का सा नीचे आई और यहाँ पर हमें एक सिग्नल मिला हुआ है आ, सुपर ट्रेंड इंडिकेटर का, ठीक है। तो यहाँ से अभी बैक आ जाते हैं। अभी देखो नौ हजार, तेरह हजार, चौदह हजार रुपए का प्रॉफिट चल रहा है, चौदह हजार रुपए का यहाँ से प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। तो दस हजार से चौदह हजार तक आ गया, फिर पंद्रह हजार, देखो यहाँ पर पंद्रह हजार आठ सौ रुपए का प्रॉफिट। तो ये बढ़ता ही जा रहा है भैया, अच्छा लग रहा है, सबको अच्छा लगता है, ठीक है। बट अच्छा और खराब का यहाँ पर कोई मकसद नहीं है, यहाँ पर प्रॉफिट दिखाने का कोई मकसद नहीं है। मैं ये सिखाना चाह रहा हूँ कि लाइव ट्रेड हम कर रहे हैं तो देखिए, इससे लाइव में सीखिए, ऑफलाइन में वैसे नहीं सीख पाओगे ना। लाइव ट्रेड जब लूंगा तब दिखाऊंगा, तब सीखोगे, तो इसलिए लाइव दिखा रहा हूं। और हाँ, Option trading देखो भैया बहुत ज्यादा रिस्की है। अगर आप मेरी तरह सोचो कि प्रॉफिट कर लूंगा तो आपका लॉस भी हो सकता है। यहाँ पर जितना ज्यादा दिखता है कि प्रॉफिट होता है ना, उससे कहीं तेजी से लॉस भी होता है। तो बिना सीखे आप लोग ट्रेड मत करना, बिना सीखे अगर trading करोगे तो पक्का लॉस आज हो जाएगा, ठीक है। तो पहले शुरुआत अगर trading कर रहे हो, सीख रहे हो ना, तो एक एक लोड से करो, कम कम पैसे से करो शुरुआत। शुरुआत हमेशा कम से ही होती है। हमने भी शुरू किया था तो मात्र पांच हजार रुपया से शुरू किया था, ठीक है। अभी देखो उन्नीस बीस हजार रुपए के लगभग में प्रॉफिट चल रहा है, उन्नीस बीस हजार, इक्कीस हजार का प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ से सबसे पहले मैं जो स्टॉप लॉस लगा था उसको कैंसिल करूंगा, ठीक है। देखो तेईस हजार रुपए का प्रॉफिट चल रहा है, तेईस हजार का। तो यहाँ से सबसे पहले स्टॉप लॉस जो लगाया था उसको यहाँ से हम कैंसिल करेंगे। अब देखो यहाँ से कैंसिल ऑर्डर पर क्लिक करके यस पर क्लिक कर दिए, तो मेरा स्टॉप लॉस जो है वो कैंसिल हो चुका है। अब यहाँ से सेल करेंगे तब जाकर सेल होगा, ठीक है। तो यहाँ एग्जिट बटन पर आगे मार्केट पर क्लिक किए, बाईस हजार का प्रॉफिट, बाईस हजार का थोड़ा सा और दिखा दे हमको, इक्कीस हजार, इक्कीस हजार चार सौ का प्रॉफिट, बीस हजार हो गया। देखो थोड़ा सा घटा है तो थोड़ा सा बढ़ने देते हैं। यहाँ पर इक्कीस हजार, बीस हजार, इक्कीस हजार, इक्कीस हजार पाँच सौ, बीस हजार, तो बाईस हजार जैसे ही दिखता है, बाईस हजार कुछ तेईस हजार रुपए के लगभग में तुरंत बुक कर लेंगे, ठीक है। अभी देखो तेईस हजार यहाँ पर दिखा दिया, ठीक है, तेईस हजार हो गया ना। तो अभी हम यहाँ से थोड़ा सा घटा है तो यहीं से हम बुक कर लेते हैं। देखो एग्जिट पर जैसे ही क्लिक किया हमने, क्लिक करते ही यहाँ पर देख सकते हो हमारा बाईस हजार दो सौ पचहत्तर रुपए का प्रॉफिट है, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले एक चीज देखो, हमने खरीदा था छाछठ पर और बेचा हुई इसको कितने पर, नब्बे रुपए पर। अब देखो चार्ट देख लो, हल्का सा मार्केट यहाँ से नीचे जहां पर सिग्नल दिया था उससे एक और कैंडल स्टिक नीचे आया है और यहीं पर मैं सेल करके निकल गया हूं। अभी देखो नीचे आकर फिर से यहाँ से ऊपर जा रहा है मार्केट, ठीक है। तो ये कितने परसेंट का रिटर्न है अभी हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ से सबसे पहले ये देख लीजिए, उनसठ हजार चार सौ रुपया में हमने बाई किया था, इक्यासी हजार छह सौ पचहत्तर रुपए में हमने इसको सेल किया हुआ है, ठीक है। तो अच्छा खासा ये सेल है, उनसठ हजार में खरीद कर इक्यासी हजार छह सौ रुपया में बेचा हूं। अब हम आपको दिखा देते हैं कि ये कितने परसेंट का रिटर्न है। तो यहाँ से देख सकते हो बाईस हजार दो सौ पचहत्तर का प्रॉफिट दिखाई दे रहा है ना। अभी यहाँ पर आप देखेंगे रियलाइज्ड गेन के अंदर प्लस में करके सैंतीस पॉइंट पचास परसेंट, यानी कि साढ़े सैंतीस परसेंट का रिटर्न एक दिन में हमने trading करके बनाया हुआ है, ठीक है। ये जो भैया उनसठ हजार रुपया लगाकर बाईस हजार रुपए का प्रॉफिट हुआ है, ये सैंतीस परसेंट नहीं साढ़े सैंतीस परसेंट का रिटर्न है। और जो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं वो क्या सोचते हैं कि हमको बारह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल जाए एक साल में। तो यहाँ पर अगर हम बुद्धि लगाकर ध्यान से सही से trading में यूज करके करें तो हमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। आपने देखा भैया अपने आंखों से कि trading के अंदर हमें एक दिन में साढ़े सैंतीस परसेंट का रिटर्न मिला। I hope आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा एंड बहुत कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।